हेलो दोस्तों, आज लाए हैं RSCIT exam paper 22 January 2023। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप RSCIT exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए पेपर बहुत शानदार पेपर होने वाला है, क्योंकि RSCIT के एग्ज़ाम पेपर में बहुत से प्रश्न वापस रिपीट होते रहते हैं। तो चलते हैं हमारे प्रश्नों की ओर। हमारा जो पहला प्रश्न होगा वह है, निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त विकल्प चुनिए। ऑप्शन है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली में डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का उपयोग किया जा सकता है। बिल्कुल सही आंसर है, सही है। इलेक्ट्रॉनिक भुगतान में क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का उपयोग किया जाता है। दूसरा है OMR का पूरा रूप ओनली मैग्नेटिक रीडर होता है, ये गलत है। OMR का पूरा नाम होता है optical mark reader. Skype system software का उदाहरण है, नहीं, स्काइप सिस्टम एक एप्लीकेशन सिस्टम है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता हर्ट्ज में मापी जाती है, एच जेड में नहीं, ये भी गलत है। प्रिंटर की जो गुणवत्ता होती है वो डीपीआई में मापी जाती है। तो यहाँ पे अपने पास और भी आंसर निकल के आए हैं। आपसे पूछा जाए कि प्रिंटर की गुणवत्ता किसमें मापी जाती है, तो डीपीआई में मापी जाती है। और डीपीआई की फुल फॉर्म पूछी जाए तो डॉट पर इंच, क्या होगा? डॉट पर इंच। ये आपके प्रिंटर की गुणवत्ता इसमें मापी जाती है। और OMR का फुल फुल नेम पूछे तो ऑप्टिकल मार्क रीडर। स्काइप क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर ना होके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और हमारा जो सही आंसर है वो है ये इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली में डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का उपयोग होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है।
ईमेल क्लाइंट में इनबॉक्स, ईमेल क्लाइंट में इनबॉक्स कौन सा होता है? एक स्थान जहां भेजे गए ईमेल रखे जाते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। जहां हमें मेल प्राप्त होता है या मेल जो रखे जाते हैं वो इनबॉक्स कहलाता है। तो हमारा सही आंसर इनबॉक्स है। और भी दूसरे जो ऑप्शन है उनको भी देखा जाए। एक स्थान जहां अवांछित ईमेल रखे जाते हैं उसको स्पैम कहते हैं। यह भी सवाल काफी बार पूछा गया है। एक स्थान जहां अवांछित ईमेल रखा जाता है वह होता है स्पैम। एक स्थान जहां हटाया गया ईमेल रखा जाता है वो होता है ट्रेस। ये भी सवाल आपके एग्जाम में आ चुके हैं, RSCIT के एग्जाम में, और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा एक स्थान जहां ईमेल रखे जाते हैं। और सेव की हुई ईमेल को कहाँ रखा जाता है? वो रखा जाता है ड्राफ्ट के अंदर। ये भी आपके क्वेश्चंस आता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, एमएस एक्सेल 2010 में एक टूल है जो एक अज्ञात मान की गणना करने के उद्देश्य से पीछे की ओर कार्य करता है या काम करता है। ऑप्शन है boolean operator, mail merge, goal seek, bookmark. तो दोस्तों ऑप्शन ए है बुलियन ऑपरेटर। बुलियन ऑपरेटर वो एंड है और है, ये बुलियन ऑपरेटर कहलाते हैं। मेल मर्ज क्या होता है? मेल मर्ज होता है एक से अधिक व्यक्तियों को जब हमें कोई डॉक्यूमेंट है, लेटर वगैरह है, ब्राउज़र वगैरह भेजना हो तो उसमें हम मेल मर्ज का प्रयोग करते हैं। गोलसिक, जो हमारा ये आंसर जो है वो होगा गोलसिक। एक अज्ञात वैल्यू की मान की गणना करने के उद्देश्य से जो पीछे की ओर काम करता है वो होता है गोलसिक। बुकमार्क, अब यदि हमें कोई कोई पेज जो है भविष्य में वापस चाहिए होता है तो हम उसे बुकमार्क लगाकर रख सकते हैं। ये भी एक एम एस वर्ड का फीचर्स है, तो हम इसका बुकमार्क का उपयोग करते हैं। लेकिन अब हमारा जो प्रश्न है वो है एक अज्ञात वैल्यू की ज्ञात करने के लिए गोलसिक का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है यूआरएल। यूआरएल का एक मान्य उदाहरण है। अब यूआरएल का मान्य उदाहरण देखते हैं। ए कॉलन, ये यूआरएल का उदाहरण नहीं है, डॉट जेपीजी लगा हुआ है। ये एक आईपी एड्रेस है, ये भी यूआरएल का उदाहरण नहीं है।
और यहाँ ये एक फॉर्मूला है, सम फॉर्मूला लगाया गया है यहाँ पर, और ये भी उदाहरण नहीं है, गलत है। ये हमारा सही option C W W dot V M O dot A C dot I N C Q C A, ये हमारा सही आंसर होगा। यू आर एल का एक मान्य उदाहरण होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखते हैं। एम एस एक्सेल 2010 में सेल एड्रेस का सही उदाहरण क्या है? तो दोस्तों जो सेल का जो एड्रेस होता है वह फर्स्ट में तो रो नेम आता है, कॉलम नेम आता है, और रो जो संख्या होती है वह बाद में आती है। तो पहले तो कॉलम, कॉलम का नाम, जो कॉलम का नाम ए बी सी डी ये ऐसे कॉलम का नाम चलता है, और रो का रो वन टू थ्री ये ऐसे चलते हैं। तो पहले तो आ गया कॉलम का नाम और फिर आ गया रो का नाम। तो आप देखते हैं, तो इसमें दोस्तों ये पहले रो का नाम है तो ये हमारा गलत आंसर है। और इसमें देखते हैं यहाँ पे कॉलम आगे भी दे रखा है और पीछे भी दे रखा है, ये भी गलत है। यहाँ पहले कॉलम दे रखा है, नहीं रो दे रखी है पहले और बीच में कॉलम दे रखे हैं, ये भी गलत है। तो हमारा सही आंसर होगा पहले कॉलम संख्या दे रखी है और फिर रो संख्या दे रखी है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एनिमेशन जैसे प्रभाव हैं तो तब होते हैं जब आप एम एस पावर पॉइंट 2010 में स्लाइड शो के दौरान एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर जाते हैं। ऑप्शन आपके सामने है, control effect, bar graph, slide transition और स्लाइड बैकग्राउंड। तो दोस्तों सही आंसर होगा स्लाइड ट्रांजिशन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है वो आपको देखना है। तो विंडोज एक्सपी दोस्तों ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ये हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर है। अगर आपसे पूछा जाए निम्न में से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है तो ये, ये भी प्रश्न आता है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है? विंडोज एक्सपी, ये हमारा सही आंसर है। दूसरे जो है VLC media player, Adobe Reader और फोटोशॉप, ये आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अब वीएलसी मीडिया क्या कार्य करता है? वीडियो और गाने प्ले करने के लिए होता है। एडोब रीडर कौन सा सॉफ्टवेयर है? आपकी पीडीएफ फाइल को खोलता है। ये भी आपसे सवाल पूछा जाता है एडोब रीडर का। और फोटोशॉप में फोटो का एडिटिंग का कार्य किया जाता है। तो इस प्रकार हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से ईमेल फील्ड दिए गए हैं। अब इस प्रश्न को मैं थोड़ा सा विस्तार से सही कर देता हूं। इस तरह से ये प्रश्न होगा। निम्नलिखित ईमेल फील्ड दिए गए हैं, जब डी संदेश प्राप्त करेगा तो वह कौन से ईमेल पते को देख पाएगा। तो दोस्तों जब भी हम ईमेल करते हैं तो पहला टू में एक मेल एड्रेस लिख सकते हैं और एक से अधिक भी लिख सकते हैं। सीसी यानी कार्बन कॉपी, ये सीसी है, ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि सीसी का मतलब क्या होता है, कार्बन कॉपी। और ये होता है बीसीसी, बीसीसी भी पूछा जाता है, बीसीसी यानी ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अब ये जो डी टेस्ट डॉट कॉम ये जो है वह इन दोनों को देख सकता है। और अब हमारा प्रश्न है डी किस किस को देख सकता है, तो डी है ये बी को देख सकता है और सी को देख सकता है। तो देखते हैं ये तीन, तीनों ऑप्शन किस में है। तो दोस्तों ये तीनों ऑप्शन हमारे बी के अंदर है, तो बी हमारा ऑप्शन करेक्ट है। अगला प्रश्न है, ओटीपी का उपयोग सुरक्षित ऑनलाइन लेन देन के लिए अतिरिक्त सुरक्षा सुविधा में से एक के रूप में किया जाता है। ओटीपी का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन ओनली टाइम पीरियड गलत है, वन टाइम पीरियड ये भी गलत है, वन टाइम पासवर्ड ये आपका बिल्कुल सही है, ओनली टाइम पासवर्ड ये गलत है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वन टाइम पासवर्ड। अगला प्रश्न है, एम एस वर्ड 2010 में कंट्रोल एक्स और कंट्रोल सी दबाने में क्या अंतर है? तो दोस्तों कंट्रोल एक्स का काम होता है कट करने का, इसका काम है आपका कट करने का, और कंट्रोल सी का काम है आपका कॉपी करने का। तो हम देखते हैं ये कट और कॉपी कहाँ है। टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए तो ये हमारा गलत है, तो ऑप्शन ए हमारा गलत है। टेक्स्ट को कट करने के लिए और टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए तो बी ऑप्शन हमारा सही है। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पेस्ट आ गया, गलत है, और टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल एक्स सेलेक्ट करने के लिए नहीं होता, ये भी गलत है। तो इस तरह से हमारा जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है?
यदि कोई कंपनी ब्रोशर के प्रत्येक पृष्ठ के नीचे अपनी कंपनी का नाम और लोगो शामिल करना चाहती है तो क्या उपयोग करेंगे? अब दोस्तों, कंपनी का जो ब्रोशर होता है उसमें आप अगर हर पेज पे लाना चाहते हैं या नाम लाना चाहते हैं तो हेडर और फुटर का उपयोग किया जाता है। अगर आप पेज के ऊपर की तरफ लगाना चाहते हैं तो हेडर का इस्तेमाल किया जाएगा, और यदि आप पेज के नीचे की तरफ लगाना चाहते हैं तो उसमें फुटर का इस्तेमाल किया जाएगा। तो इस तरह से हमारा option C footer correct answer होगा। अगला प्रश्न है, जॉयस्टिक मुख्य रूप से के लिए प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है, जॉयस्टिक किस लिए काम आता है? स्क्रीन को ध्वनि को नियंत्रित करने के लिए, बिल्कुल गलत। कंप्यूटर गेमिंग के लिए, टेक्स्ट एंटर करने के लिए और प्रिंट टेक्स्ट के लिए। तो दोस्तों, टेक्स्ट एंटर करने के लिए हमारे पास कीबोर्ड काम आता है और प्रिंट टेक्स्ट करने के लिए प्रिंटर यूज काम आता है और कंप्यूटर गेमिंग के लिए जॉयस्टिक काम आता है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कंप्यूटर गेमिंग के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं, एम एस पावर पॉइंट 2010 में अधिकतम जूम प्रतिशत है, तो अधिकतम जूम प्रतिशत है 400 तक। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। कंप्यूटर का एक विशाल नेटवर्क जो दुनिया भर में लाखों लोगों को जोड़ता है कहलाता है, क्या कहलाता है? वह इंटरनेट कहलाता है। तो सही आंसर होगा इंटरनेट। अब दूसरे दूसरे टेक्स्ट की बात करें हम, ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल, जो एक आप मेल वगैरह एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी टेक्स्ट या डॉक्यूमेंट को भेजना चाहते हैं तो वो आप इलेक्ट्रॉनिक मेल के द्वारा भेजा जा सकता है। हाइपर टेक्स्ट, हाइपर टेक्स्ट क्या होता है? यदि आप किसी पर लिंक बना रहे हो, जिस वर्ड पर आपने लिंक बनाया है उस वर्ड को आप हाइपर टेक्स्ट बोलेंगे, हाइपर टेक्स्ट बोलेंगे। और लैन, दो या दो से अधिक कंप्यूटर जब आपस में जुड़े होते हैं वह लैन कहलाता है। तो हमारा जो ये आज इसका आंसर जो होगा वो होगा इंटरनेट। अगला प्रश्न, Website का एक मुख्य पेज होता है जो Website के बाकी पेजों के लिए एक द्वार के रूप में कार्य करता है। तो वो क्या होता है? खोज engine, home page, browser, URL. तो दोस्तों सही आंसर होगा होम पेज।
होम पेज हमारा सही आंसर होगा। और यदि आपको किसी टेक्स्ट है या किसी यूआरएल को या किसी पिक्चर इमेज को खोज रहे हैं तो आप खोज इंजन का उपयोग करेंगे। सबसे अधिक खोज इंजन जो काम आता है वो होता है गूगल। आपने गूगल का नाम सुना होगा। गूगल ये है आपके सर्च इंजन। और एक याहू होता है, ये भी सर्च इंजन होता है। एक बिंग होता है, ये भी आपके इम्पोर्टेंट सर्च इंजन है या खोज इंजन जिसे बोलते हैं। अब ब्राउज़र जिसके द्वारा आप इंटरनेट के वेब पेज वगैरह देख सकते हैं, जिस एप्लीकेशन के द्वारा, उसको ब्राउज़र कहते हैं। अब ब्राउज़र के बारे में पूछा जाए तो गूगल क्रोम। गूगल क्रोम क्या है? गूगल क्रोम है एक ब्राउज़र है और गूगल क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, सफारी है और इंटरनेट एक्सप्लोरर है। इंटरनेट एक्सप्लोरर ये मुख्य ब्राउज़र है। Google Chrome, Mozilla Firefox, Safari और इंटरनेट एक्सप्लोरर ये आपके मुख्य ब्राउज़र हैं। तो इसका सही आंसर होगा होम पेज, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। एक सीडी में फाइल कॉपी करने की प्रक्रिया कहलाती है स्टोरिंग, कॉपिंग, बर्निंग, पेस्टिंग। दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन सी बर्निंग। फाइल एक सीडी में फाइल कॉपी करने को हम बर्निंग कहेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। आप एमएस ऑफिस दस्तावेज को पीडीएफ फाइल में फॉर्मेट करना चाहते हैं या सेव कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं सेव? फाइल में जाकर टैब में सेव एज ऑप्शन और सेव एज टाइप में पीडीएफ को चुनें। बिल्कुल सही है। इस, इस तरह से ये आपका ऑप्शन ए ही हमें सही लगता है। वॉइस ओवर आईपी का उपयोग करके गलत है। ईमेल लिखकर, प्रिंट प्रीव्यू का उपयोग करके, ये तीनों ऑप्शन गलत हैं। सही ऑप्शन है फाइल टैब में जाकर सेव एज का उपयोग करें और सेव एज टाइप के अंदर पीडीएफ को चुनें। अब दोस्तों पीडीएफ क्या है? पीडीएफ की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है और पीडीएफ की फुल फॉर्म होगी आपकी portable document file. Portable document file ये पीडीएफ की फुल फॉर्म है। और इसको देखने के लिए कौन से एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया जाता है? तो एडोब रीडर। इस किसका इस्तेमाल करते हैं? एडोब रीडर का। ये भी आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
विंडोज़ में विकल्प छवि को कंप्यूटर और प्रोजेक्टर के बीच विभाजित करता है। जब भी हम प्रोजेक्टर को कंप्यूटर से जोड़ते हैं, इस तरह आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर कुछ और प्रोजेक्टर स्क्रीन पर कुछ दृश्य को प्रदर्शित कर सकते हैं। ये कार्रवाई किससे होगी? तो दोस्तों, यदि आप स्क्रीन और प्रोजेक्टर, मान लो ये प्रोजेक्टर है और ये स्क्रीन है और ये आपका लैपटॉप है। अब आप यदि केवल प्रोजेक्टर पर कुछ दृश्य देखना चाहते हैं तो केवल प्रोजेक्टर ओनली करेंगे, इसका उपयोग होगा केवल प्रोजेक्टर ओनली, केवल स्क्रीन पर। और यदि आप केवल कंप्यूटर पे देखना चाहते हैं या लैपटॉप पे देखना चाहते हैं तो कंप्यूटर ओनली का उपयोग होगा। और यदि आप दोनों पर देखना चाहते हैं उसमें आपका डुप्लीकेट का उपयोग होगा। एक ही स्लाइड अगर आप दोनों पे देखना चाहते हैं तो डुप्लीकेट का उपयोग होगा। और प्रोजेक्टर पर कुछ अन्य देखना है आपको, प्रोजेक्टर पर कुछ अन्य देखना है और लैपटॉप पर कुछ आपको अन्य देखना है तो एक्सटेंड का उपयोग होगा। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो यही है कि आपको स्क्रीन पे कुछ अलग देखना है और लैपटॉप पे कुछ अलग देखना है, तो सही आंसर होगा एक्सटेंड। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? Website W W I R C T C dot co dot in से संबंधित है। किससे संबंधित है I R C T C? भारतीय रेल से संबंधित है, पासपोर्ट सेवा से सर्विसेज से संबंधित है, I T R filling से संबंधित है और आधार अपडेशन से संबंधित है। तो दोस्तों आधार के लिए U D A I dot G O dot G O V dot in का उपयोग होगा और I T R के लिए income tax dot G O V का उपयोग होगा और पासपोर्ट के लिए passport India dot G O V का उपयोग होगा। और जो हमारी भारतीय रेल का उपयोग के लिए आपको I R C T C का उपयोग करना पड़ेगा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए भारतीय रेल। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक छवि ग्राफिक फाइल प्रारूप नहीं है? आपकी कौन सी जो प्रारूप है, इमेज, इमेज या पिक्चर, जिसमें हम पिक्चर्स ले सकते हैं।
दोस्तों ऑप्शन है PNG, GIF, BMP, GUI। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी GUI। अब GUI की फुल फॉर्म क्या होती है? Graphical user interface. Graphical user interface, ये भी आपके एग्जाम में काफ़ी बार सवाल पूछा गया है कि GUI की फुल फॉर्म क्या है, और इसमें ये प्रारूप नहीं है। बाकी PNG, GIF और BMP ये प्रारूप होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? निम्न में से एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन है स्कैनर। स्कैनर दोस्तों इनपुट होता है, स्पीकर ये आउटपुट होता है, प्रोजेक्टर ये भी आउटपुट होता है, प्रिंटर ये भी आउटपुट होता है। तो हमारा option A scanner input device है। अब स्कैनर और आउटपुट की बात करें तो स्कैन इनपुट डिवाइस वह डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम डाटा को कंप्यूटर के अंदर प्रविष्ट करवा सकते हैं, कंप्यूटर के अंदर प्रविष्ट करवा सकते हैं। और आउटपुट डिवाइस कौन से डिवाइस होते हैं? वह डिवाइस जो डाटा को कंप्यूटर पर प्रदर्शित करा सकते हैं, हार्ड कॉपी में, हार्ड में बाहर निकाल सकते हैं, जो डाटा को बाहर देख सकते हैं या निकाल सकते हैं। तो हमारे ये तीनों ऑप्शन जो हैं वह आउटपुट डिवाइस है और ये पहला जो ऑप्शन है स्कैनर वह इनपुट डिवाइस है। अगला प्रश्न देखते हैं। सेविंग एक प्रक्रिया है। सेविंग क्या प्रक्रिया है देखते हैं। ऑप्शन ए मेमोरी से स्टोरेज माध्यम में दस्तावेज को कॉपी करना, दस्तावेज की वर्तमान स्थिति को प्रिंट करना, संपूर्ण रूप बदलने के लिए, ये सभी। तो दोस्तों मेमोरी में जो आप स्टोरेज करोगे वो ही सेविंग होगा। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए। और दूसरे ऑप्शन की बात करें दस्तावेज की वर्तमान स्थिति को प्रिंट करना, तो ये होगा प्रिंटिंग। प्रिंटिंग। संपूर्ण रूप बदलना यानी एडिटिंग, या आप कुछ बदलना चाहते हैं उसमें तो एडिटिंग कहलाएगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सीपीयू और मेमोरी स्थित होती है। सीपीयू और मेमोरी कहाँ स्थित होती है? विस्तार बोर्ड में नहीं, मदरबोर्ड में, स्टोरेज डिवाइस में, आउटपुट डिवाइस में। तो दोस्तों ऑप्शन बी है, मदरबोर्ड में सीपीयू और मेमोरी स्थित होती है। अब स्टोरेज डिवाइस, स्टोरेज डिवाइस का अगर आपसे सबसे अधिकतम स्टोरेज डिवाइस पूछी जाए तो वह होती है हार्ड डिस्क।
आउटपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस में आपका मॉनिटर होगा, प्रिंटर होगा, ये सबसे ज़्यादा उपयोग में आते हैं, प्रिंटर और मॉनिटर। और भी स्पीकर वगैरह भी आपके आउटपुट डिवाइस में आते हैं। तो हमारा सही आंसर होगा मदरबोर्ड। अगला प्रश्न देखते हैं, एफटीपी। एफटीपी का पूरा नाम क्या है? तो एफटीपी देखते हैं, file transfer, transfer protocol, fast transfer protocol, file tracking protocol, file transfer procedure. तो हमारा ऑप्शन ए है वो सही होगा, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, एफटीपी का पूरा नाम। अगला प्रश्न, आपको कुशल स्लाइड शो प्रेजेंटेशन बनाने में कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सक्षम बनाता है? तो एम एस एक्सेल, आपको यदि गणनाएं करनी है तो एम एस एक्सेल का उपयोग करोगे गणना के लिए एम एस एक्सेल का। और यदि आपको किसी मेल वगैरह का, मेल वगैरह या कॉन्टैक्ट्स वगैरह को आपको इकट्ठे करने हैं तो आप एम एस आउटलुक का इस्तेमाल करेंगे। और यदि आप स्लाइड शो ट्रांजैक्शन प्रेजेंटेशन करने के लिए आप पावर पॉइंट का इस्तेमाल करेंगे, एम एस पेंट पेंटिंग के लिए। तो इस तरह से हमारे अगर अलग ऑप्शन होंगे, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर का प्राथमिक उद्देश्य प्रोसेस करना और उसे सूचना में बदलना। तो किसको प्रोसेस करता है? यहाँ पे डाटा को प्रोसेस करता है। किसका? कंप्यूटर का प्राथमिक उद्देश्य डाटा प्रोसेस करना और सूचना को सूचना में बदलना, उसे सूचना में बदलना। तो हमारा ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा, डेटा को प्रोसेस करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, आप कंप्यूटर से सोशल मीडिया का उपयोग निम्नलिखित के लिए उपयोग कर सकते हैं। किसके लिए उपयोग कर सकते हैं? सोशल मीडिया पूछा है तो सोशल मीडिया देखते हैं। दस्तावेज, एक्सेल, पीपीटी ये सोशल मीडिया में नहीं आते हैं। यूट्यूब, गूगल प्ले, आउटलुक ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का साधन है तो ये भी नहीं आता है। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर तो ये आपके सोशल मीडिया के हैं। S S O, P R S L Y और एल पी जी नहीं, ये भी आपके सोशल मीडिया में नहीं आते। तो हमारा ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, जंक ईमेल को कहा जाता है। तो अभी पहले भी मैंने बताया था आपको जंक ईमेल क्या कहलाता है, स्पैम कहलाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं।
यूएसबी का पूरा नाम क्या है? यूएसबी का पूरा नाम यूनिवर्सल सीरियल बस, बिल्कुल करेक्ट है, universal serial bus. Universal sequential bus गलत है, यूनिक सीरियल बस बिल्कुल गलत, यूनिक सीक्वेंशियल बस बिल्कुल गलत है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, टीबी, केबी, जीबी, एमबी को इकाई को आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। अब आरोही क्रम मतलब होता है ज़्यादा से कम की ओर, ज़्यादा से कम की ओर। तो सबसे ज़्यादा कौन सा होता है? टीबी होता है सबसे ज़्यादा, तो टेराबाइट, टेराबाइट टीबी सबसे ज़्यादा होगा। फिर इसमें जीबी होगा, इसके बाद में क्या होगा? जीबी, और उसके बाद में एमबी, और इसके बाद में केबी। अब आपसे ये भी पूछा जाता है टीबी की full form terabyte, gigabyte, megabyte और किलोबाइट। अब 1024 आपको याद रखना है, 1024 किलोबाइट बराबर एक एमबी और 1024 एमबी बराबर एक जीबी। अब दोस्तों ये देखते हैं हम ये कहाँ पर है, तो फर्स्ट में टीबी, एमबी और जीबी, ये एमबी पहले आ गया है तो ये हमारा गलत है, एमबी पहले आ गया ये भी गलत है, टीबी, जीबी, एमबी और केबी, ये ऑप्शन हमारा सही है, तो ऑप्शन सी हमको सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? Compact disc recordable CDR, CDR क्या है? Compact disc read only disc गलत है, राइट इरेज रीराइट डिस्क गलत है, सेमीकंडक्टर डिस्क गलत है, राइट वंस रीड मैनी बिल्कुल करेक्ट है। कॉम्पैक्ट डिस्क ये राइट वंस रीड मैनी, एक, एक बार राइट हो जाती है और आप उसको बार बार पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न देखते हैं। एम एस एक्सेल 2010 में सबसे ऊपर बाईं ओर सेल का पता होता है। तो दोस्तों सबसे ऊपर ए वन होता है, जो हमें सेल एड्रेस जिसको बोलते हैं नेम बॉक्स में होता है, और यहाँ हमें ये सेल का एड्रेस बताता है कि हमारा जो सेल है वो कहाँ रखा हुआ है। तो ये गलत लिख दिया मैंने थोड़ा, ए वन होगा, ए तो कॉलम नेम होगा आपका और वन जो होगा वो रो, रो नेम, रो संख्या। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। हमारा अगला प्रश्न क्या है ये देखते हैं।
एक फायर, फायरवॉल एक सॉफ्टवेयर टूल है जो सुरक्षा करता है। अब फायरवॉल किस किस से सुरक्षा करता है? सर्वर से, बिल्कुल सर्वर से सुरक्षा करता है। नेटवर्क से, बिल्कुल नेटवर्क से करता है। फायर से, आग से, आग से सुरक्षा नहीं करता। व्यक्तिगत कंप्यूटर बिल्कुल करता है। तो नीचे दिए गए विकल्पों में सही उत्तर है, पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा गलत है और चौथा सही है। तो देखते हैं, पहला और तीसरा, दूसरा और तीसरा ये भी गलत, पहला दूसरा तीसरा इसमें फायर दे दिया इसने, ये भी गलत, और ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा क्या है? शिफ्ट कथन का सवाल है ये। शिफ्ट प्लस डिलीट कीबोर्ड कुंजियों का उपयोग करने से फाइल फोल्डर स्थायी रूप से हट जाता है और ये रिसाइकल बिन में उपलब्ध नहीं होता। बिल्कुल सही कह रहा है। जब हम शिफ्ट प्लस डिलीट का प्रयोग करते हैं तो वह परमानेंट डिलीट हो जाता है और रिसाइकल बिन में नहीं जाती, कोई फाइल रिसाइकल बिन नहीं जाती। तो कथन सत्य है। दूसरा कथन देखते हैं, विंडोज़ 10 में प्रत्येक उपयोगकर्ता के लिए अलग-अलग उपयोगकर्ता खाते अद्वितीय सेटिंग्स और वरीयता जैसे डेस्कटॉप, पृष्ठभूमि, स्क्रीन सेवर की अनुमति देता है। बिल्कुल देता है। तो ऑप्शन ये कथन दूसरा भी हमारा सही है। तो हम देखते हैं दोनों कथन कौन किसमें सही है। ऑप्शन डी के अंदर दोनों कथन सत्य है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन से आपको मिलान करना है, तो देखते हैं मिलान करके। एम एस वर्ड दो हज़ार दस, एम एस वर्ड दो हज़ार दस में क्या होते हैं? दस्तावेज होते हैं। तो पहला मिलान करता है आर से। एम एस एक्सेल क्या है? शीट का कार्य किया जाता है ये इससे। और पावर पॉइंट किससे मिलान होती है? पावर पॉइंट से हम स्लाइड बनाते हैं। तो फर्स्ट तो आर से मिलता है, तो ये देखो फर्स्ट आर, ये पी दे रहा है, ये गलत है। और दूसरा क्यू से मिल रहा है, तो दूसरा हमारा ये तीसरा ऑप्शन हमारा सही है, तो ऑप्शन सी हमारा सही है आंसर है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, ये प्रश्न हो गया है। तो इस तरह से हमारे सभी प्रश्न समाप्त होते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और हमारी मेहनत पर एक लाइक तो बनता है, और वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप RSCIT exam दे रहे हैं या कोई भी कंप्यूटर का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको ये प्रश्न ज़रूर देखने चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।